Hello friends welcome back to preschool teaching मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो बनाया था कि अगर आपका बच्चा ठीक से बात नहीं करता है तो आप क्या कर सकते हैं, उसका रीज़न क्या हो सकता है। सो, उस वीडियो पे बहुत सारे पेरेंट्स के और इवन ग्रैंड पेरेंट्स के ये कमेंट्स आते हैं कि हमारा बच्चा ढाई साल का है तीन साल का है साढ़े तीन साल का है अप टू फाइव ईयर्स कि हमारा बच्चा ठीक से बात नहीं करता है हम क्या करें? या फिर वो नंबर्स है अल्फ़ाबेट है शेप्स है कलर्स है ये सब बता देता है। या फिर जो जो फ़ोन में राइम्स देखता है वो सब गा देता है वो सब बता देता है लेकिन बात नहीं करता है या एक या दो वर्ड में या फिर ऐसे पॉइंट करके वैसे ही बात करता है ठीक से बात नहीं करता है। सो, uh, इसके बारे में मैंने उस वीडियो में पूरा एक्सप्लेन किया था। अगर आप वीडियो एक बार आराम से बैठ के देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आप क्या कर सकते हैं आपको क्या करना चाहिए। और ये वीडियो मैं एक बार फिर से बना रही हूँ। इसमें पहले हम ये समझेंगे कि एज के हिसाब से बच्चे को कब और कितना बोलना आना चाहिए। सबसे पहले जब हम कम्युनिकेशन की बात करते हैं कि बच्चे को कब बात करनी आनी चाहिए जब बच्चा छः महीने का होता है तो जब आपकी तरफ़ देखता है आई कांटेक्ट करता है और स्माइल करता है और कुछ गर्गलिंग साउंड निकालता है जिसको हम कुइंग बोलते हैं। सो, बच्चा you know गले से आवाज़ें निकालता है जीभ बच्चे की उतनी ज़्यादा अभी चलती नहीं है। सो, ये है छः महीने का बच्चा की आई कांटेक्ट बहुत ज़रूरी है आप की तरफ़ देख रहा है स्माइल कर रहा है और you know कुछ एक आवाज़ें निकालने की कोशिश कर रहा है। उसके बाद जब बच्चा एक साल का हो जाता है तो बच्चा कुछ एक वर्ड बोलता है जिनकी सेम साउंड होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल बच्चा बोलता है माँ माँ पापा डाडा नाना। इनमें क्या है कि एक ही साउंड दो बार रिपीट हो रही है। सो माँ माँ पापा। सो इस तरीके से वर्ड बच्चा बोलने लग जाता है। हो सकता है उनको इसका मीनिंग पता हो और ना भी पता हो, वो ऐसे ही बोल रहे हैं, लेकिन वो वर्ड बोलने लग जाते हैं। और उसमें फिर क्या है कि बच्चे का फिर से आई कांटेक्ट आपके साथ होता है, आप जो बोलते हैं उसका आपको रिस्पॉन्स उसके फेस पे दिखाई देता है। फिर होता है कि बच्चा डेढ़ साल का यानी कि एटीन मंथ्स का होता है तो तब तक क्या है कि बच्चे को मिनिमम पाँच से छः मीनिंगफुल वर्ड आने चाहिए, सेंसिबल वर्ड्स आने चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर वो मम्मा बोल रहा है तो वो अपनी मम्मी के लिए ही मम्मा बोल रहा है, पापा बोल रहा है तो पापा को देख के पापा बोल रहा है, ऐसा नहीं कि वो किसी को भी देख के मम्मा बोल रहा है, किसी को भी देख के पापा बोल रहा है। और अगर उसको प्यास लगी है, पानी चाहिए है, तो वो पानी ऑब्वियसली छोटे बच्चे पानी नहीं बोलते हैं, वो अपना एक कोई शब्द निकाल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर वो पानी के लिए बोलता है मम्मम, सो मम्मम मतलब उसको पता है कि जब मेरे को प्यास लगी है या पानी चाहिए है या मैंने पानी देखा है तो उसके लिए मैं बोल रहा हूँ मम्मम। सो उसका एक मीनिंग एसोसिएटेड है उसके साथ, सो एक मीनिंगफुल वर्ड हुआ। अब यहाँ पे हम आ, दूसरी चीज़ देखेंगे कि बच्चा जो एक नॉन वर्बल कम्युनिकेशन भी शुरू कर देता है। फॉर एग्जांपल आपने पूछा आपकी मम्मा कहाँ है, और मम्मा अगर आसपास है या कहीं और है तो उस तरफ बच्चा पॉइंट करके बात बोलता है कि आ, ऐसे दिखा देता है। तो ये है up to one and half year यानी डेढ़ साल का जब बच्चा है।
उसके बाद जब बच्चा दो साल का होता है और उसमें क्या है कि जब डेढ़ साल से दो साल तक बच्चा आता है तो उसकी जो वोकेबलरी है वो एकदम से बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस होती है उसमें। और बच्चे को कम से कम 50 मीनिंगफुल वर्ड आने चाहिए कॉन्टेक्चुअल वर्ड आने चाहिए। यहाँ पे कॉन्टेक्चुअल या फिर मीनिंगफुल वर्ड और आप बोल सकते हैं कि कम्युनिकेशन वाले वर्ड आने चाहिए। ऐसा नहीं है कि बच्चे को आ, कई बार क्या होता है कि बच्चे ए बी सी डी याद कर लेते हैं A for apple B for ball और पेरेंट्स को लगता है कि हाँ हमारा बच्चा बोलता है। ये बच्चा रटता है और ये कम्युनिकेशन का पार्ट नहीं है, ये सिर्फ बच्चा बोलता है। सो, आपको डिफरेंस समझने की ज़रूरत है कि यहाँ पे ये सिर्फ एक स्पीच का पार्ट है, कम्युनिकेशन का पार्ट नहीं है। ये बोलता है, ये बातें नहीं हैं। सो, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि कम्युनिकेशन की, जहाँ पे बच्चा बात करने लग जाए। सो, कलर्स के नाम, शेप्स के नाम और नंबर्स, अल्फ़ाबेट, सो इन सबको आप प्लीज़ काउंट मत कीजिए उसमें। लेकिन अगर इन सब में से कुछ एक वर्ड वो मीनिंगफुली यूज़ कर रहा है, जैसे कि बी फॉर बॉल है, उसको बॉल पता है और जब वो खेल रहा है तब उसकी बात कर रहा है कि बॉल दे दो या फिर बॉल पॉइंट करके ऐसे माँगता है या पॉइंट करके बोलता है, तो आप इसको कॉन्टेक्चुअल वर्ड ले सकते हैं। अदरवाइज अगर बच्चा सिर्फ और सिर्फ एक सीक्वेंस में बताया जा रहा है A B C D E F G H या फिर एक दो तीन चार पाँच, सो उसको आप काउंट मत कीजिए कॉन्टेक्चुअल वर्ड में। यहाँ पे हम बात करेंगे कि जब बच्चा उसका मीनिंग जानते हुए चीज़ों को बोलता है, सो कम्युनिकेशन के तरीके से बोलना आना चाहिए। उसके बाद बच्चा जब ढाई साल का हो जाता है तो वो वर्ड्स को ज्वाइन करके छोटे छोटे सेंटेंस में बात करने लग जाता है। फॉर एग्जांपल उसको पानी चाहिए तो उसने बोला पानी दे दो। सो उसको पता है कि अगर मैं बोल रहा हूँ दे दो तो मुझे कुछ मांग रहा हूँ या मुझे कुछ चाहिए है। पानी दे दो, दूध दे दो, टॉय दे दो, या फिर बाहर चलो, घूमी घूमी चलो। सो, ऐसे छोटे छोटे सेंटेंस बच्चा बनाता है और उसके जो फीलिंग्स होती हैं या उसको कुछ चाहिए होता है उसको एक्सप्रेस करता है। सो, उसका जो स्पीच में एक्सप्रेशन आने लग जाता है और वो uh, हर चीज़ को अपने तरीके से एक्सप्रेस करने लग जाता है। उसके बाद आता है कि बच्चा जब तीन साल का हो जाता है या साढ़े तीन साल का, अप टू that time बच्चा ठीक से सेंटेंस बनाने लग जाता है और एक स्टोरी टेलिंग जो होती है वो बच्चे की डेवलप हो जाती है। स्टोरी टेलिंग का मतलब यहाँ ये नहीं है कि बच्चा कहानी सुना रहा है, स्टोरी टेलिंग मतलब सीक्वेंस में कोई चीज़ बताना। फॉर एग्जाम्पल अगर बच्चा स्कूल जाने लग गया है तो वो अपने स्कूल की कुछ बता रहा है कि मैं वहाँ गया, फिर मैं इससे खेला, फिर मैंने उससे बात की। सो, ऐसे तीन चार चीज़ें जैसे उसने सीक्वेंस में एज अ स्टोरी टेलिंग बच्चा बता रहा है। सो, इसको बोलते हैं एज अ स्टोरी टेलिंग भी और सीक्वेंसिंग भी। सो, बच्चा सेंटेंस यूज़ करते हुए साढ़े तीन साल तक ऐसे स्टोरी टेलिंग शुरू कर देता है, ऐसे सीक्वेंस में बात बताना शुरू कर देता है। सो, ये था कि छः महीने से लेकर बच्चा साढ़े तीन साल तक you know जो कम्युनिकेशन के माइलस्टोन हैं वो कैसे कवर करता है। अब ये है कि अगर आपका बच्चा आपको लगता है कि उसकी स्पीच है, यानी कि दूसरी चीज़ें बोल लेता है जो वो मोबाइल में देखता है या जो उसने सीखी हैं। लेकिन जहाँ पे आता है कि बच्चे को बात करनी है, वहाँ बात नहीं करता है, एक या दो वर्ड बोलता है या सिर्फ़ पॉइंट करता है। सो, अगर ऐसा आपका बच्चा कर रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको इसको इतना लाइटली नहीं लेना है। अगर आपका बच्चा तीन साढ़े तीन साल का हो गया और अभी ठीक से बात नहीं कर रहा है तो प्लीज़ बच्चे के डॉक्टर के पास जाइए। पीडियाट्रिशियन जो होते हैं, जो बच्चों के डॉक्टर होते हैं, आप प्लीज़ उनसे मिलिए, आप उनको बताइए कि ऐसे ऐसे है, ये सब बोलता है लेकिन बात नहीं करता है या इस तरीके से बात नहीं करता है। आप बिना किसी चीज़ को छुपाए, बिना किसी चीज़ को कवर अप किए डिटेल में बताइए, उनसे पूछिए कि आप क्या कर सकते हैं। क्योंकि देखिए, मैं आपको सिर्फ माइलस्टोन बता सकती हूँ, लेकिन जब तक बच्चे को डॉक्टर देखेगा नहीं, यानी कि उसका एग्जामिनेशन नहीं होगा, ऐसे पता नहीं चलेगा कि एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। सो, इस चीज़ में आप प्लीज़ डिले मत कीजिए। अगर आपका बच्चा ढाई तीन साल का है, साढ़े तीन साल का है और अभी तक ठीक से बात नहीं करता है तो आप प्लीज़ उसको थोड़ा सा सीरियसली लीजिए और डॉक्टर आपको बताएँगे कि आपको क्या करना चाहिए, आपको किसी स्पेशलिस्ट की ज़रूरत है या नहीं, या फिर घर पे ही आपको अगर कुछ करना है तो आप कैसे कर सकते हैं। दूसरी चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगी कि अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम लेता है, यानी कि आप उसको बहुत ज़्यादा मोबाइल देते हैं, तो ये सबसे बड़ी गलती एज अ पेरेंट हम करते हैं। हमें लगता है कि हमारा बच्चा इतना कुछ सीख गया है, अल्फ़ाबेट्स, नंबर्स, शेप्स, ये सब राइम्स और ये सब सीख गया है, लेकिन ये सब चीज़ें बच्चा बाद में भी सीख सकता है। सबसे पहले हमारी जो you know जिस चीज़ को हमें इम्पोर्टेंस देना चाहिए वो ये है कि बच्चा कम्युनिकेट कर रहा है, यानी जो बेसिक जो उसकी ज़रूरत है वो है कम्युनिकेशन। ये सब चीज़ें बच्चा बाद में भी सीख लेगा। I am telling you from my experience. So इस चीज़ को आप प्लीज़ लाइटली मत लीजिए और जो स्क्रीन टाइम है उसको प्लीज़ बंद कर दीजिए। और अगर आप बंद नहीं कर पा रहे हैं तो कुछ टाइम फिक्स कर दीजिए या सिर्फ दिन में आधा घंटा दीजिए, उससे ज़्यादा मत दीजिए। अगर आप अभी न्यू पेरेंट्स हैं, आपका बच्चा छोटा है, तो I will suggest कि आप स्क्रीन टाइम बिल्कुल भी इंट्रोड्यूस मत करवाइए, क्योंकि बच्चे को नहीं पता है अनटिल आप उसको देने लगें। जब आप बच्चे को स्क्रीन टाइम देने लगेंगे तभी बच्चे को स्क्रीन टाइम का पता चलेगा। सो, अगर आप बच्चे को शुरू से ही स्क्रीन टाइम नहीं देंगे, मोबाइल नहीं देंगे खाना खाने के लिए, या फिर बच्चा खाली बैठा है या फिर बच्चा रो रहा है, सो उस टाइम अगर आप स्क्रीन नहीं देंगे तो बच्चे को इस चीज़ की आदत नहीं पड़ेगी। सो, आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आप स्क्रीन बहुत कम दें या फिर बिल्कुल भी ना दें। और तीसरी चीज़ ये है कि आपको पता है कि बच्चे की स्पीच क्लियर है और ये चीज़ें बोल पा रहा है, लेकिन बातचीत नहीं कर रहा है, तो आप बच्चे के जो इशारे हैं उन पे काम मत कीजिए। अगर उसने इशारा करके कुछ मांगा तो आप बिल्कुल मत दीजिए। आप बच्चे को इस चीज़ के लिए एनकरेज कीजिए कि बच्चा आपको वर्ड्स में बोल के आपसे मांगे, तब आप बच्चे को कुछ ला के दीजिए। और अगर बच्चे को शुरू में आपको लगता है कि नहीं बहुत हार्ड हो रहा है, तो आप बच्चे की हेल्प कर सकते हैं। जैसे कि अगर उसने पॉइंट किया कि उसको पानी चाहिए और अ अ अ अ किया, तो आप बोलिए अच्छा पानी चाहिए, बोलो पानी दे दो, पानी दे दो। दो तीन बार आप बोलिए, हो सकता है बच्चा रिपीट करे, ना करे, लेकिन ये प्रैक्टिस अगर आप कंटिन्यू करेंगे तो I am sure बच्चा धीरे धीरे इस चीज़ को समझ जाएगा कि अगर मुझे कुछ चाहिए है तो मुझे बोलना है। सिर्फ इशारा एक बार किया और आपने चीज़ अगर ला के दे दी तो बच्चा कभी भी इस चीज़ पे एफर्ट नहीं डालेगा कि उसको बोलना है। सो, ये था कि कम्युनिकेशन के milestones और आप क्या कर सकते हैं अगर आपका बच्चे की स्पीच है लेकिन वो बोलता नहीं है, कम्युनिकेट नहीं करता है। सो I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को SCRIBE करना मत भूलिए। I will see you in my next video. Till then bye bye.